वेल्कम टो इस्टोन डिक्टेशन अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लेज चैनल को सब्सक्राइब करें अब लाइकन को जरूर दबाएं डिक्टेशन पान सेकेंड बात सुरू होगा महोदय कोसी नदी जिसे सोक और दुख का सूचक माना जाता है इस वर्ष फिर अपने प्रकूप से महान हानि का कारण बनी अब इस नदी पर काबू पाने और इसकी उपद्रवी लीला समाप्त करने के लिए भी योजना तैयार हो गई है इस योजना की रूपरेखा तैयार हो चुकी है और निर्माड का काम हाथ में लिया जा चुका है आशा है इस योजना के निर्माड से बड़े पैमाने पर जनसाधारन को सेवाएं उपलब्ध होंगी जब यह नया परिक्षन सफल होगा तो महान योजनाओं के निर्माड में और भारत की महान जनसक्ती के उपयोग के संबंध में हमारी जानकारी और अनुभव में महत्पूर्ण वृद्धी होगी अध्योगी करण के छेत्र में उन्नती उत्पादन में और अधिक वृद्धी और भारत की प्रति व्यक्ति आय में वृद्धी विचारा धीन वर्ष की कुछ महत्पूर्ण बातें हैं अध्योगी करण के साथ ही रोजगार के छेत्र को वृष्त्रित करने के प्रयत्न भी बराबर जारी हैं कुटीर उद्योगों और घरेलू धंधों को प्रोथसाहन देकर अध्योगी करण और रोजगार में समुचित संतुलन स्थापित करने का प्रयास किया जा रहा है यह बात सभी स्विकार करते हैं कि यदि भारत के जनसाधारण को उदासिनता और हारमानने की भावना से मुक्त करना है तो बढ़ती हुई बेरोजगारी को दूर करने का उपाय करना होगा इस दिसा में घरेलू उद्योग धन्दे बहुत से लोगों को आंशिक या पूर्ण उपयोगी काम देकर इस समस्या का बहुत कुछ समाधान कर सकते हैं इसलिए पंचवर्षिय योजनाओं में पुराने घरेलू उद्योगों को पुनर जिवित करने और चालू कुटीर उद्योगों को प्रोत साहन देने की विवस्था की जा रही है विदेशी मामलों के छेत्र में हमारी सफलता और भी अधिक है हमारी नीती जिसे मैं सक्रिय और सोदेश्य तठसता की नीती कहना चाहूंगा वास्तविक विवहार में किसी भी देश अथवा यहां के लोगों को अपना सत्र न समझने की नीती है इस नीती के फल स्वरूप हमें स्विस्थ सांती के पक्ष की कुछ सेवा करने का अवसर मिला है हम प्रसन्न और आभारी हैं कि संसार के राष्ट्रों में भारत का स्थान इतना उंचा है इंडोचीन निरिच्छन और नियंत्रन अंतर राष्ट्रिय आयोग की अध्यक्षता हमने स्विक्छा से स्विकार की है और हमारे नागरिक यथा साध्य उस देश में सांती पूर्ण निर्वाचन संबंधी समस्याओं का सामना कर रहे हैं हम सभी राष्ट्रिय अत्वा अंतर राष्ट्रिय समस्याओं का निबटारा सांती पूर्ण ढंग से चाहते हैं मुझे बहुत प्रसनता है कि भारत में फ्रांसी सी बस्तियों की समस्याओं सांती और सद भावना के वातावरण में सुलज सकी है सांती पूर्ण प्रणाली की सफलता का वह एक महत्पूर्ण उदाहरन है दुर्भाग्य से भारत में पुर्टगाली बस्तियों की ऐसी ही समस्याओं को सुलजाने की दिशा में प्रगती नहीं कीजा सकी मैं आशा करता हूं की पुर्टगाल इन बस्तियों में रहने वाले लोगों के स्वाधीनता के अधिकार को सुईकार करेगा और फ्रांस और ब्रिटेन की सरकारों का अनुसरन करेगा जैसे ही यह वर्ष समाप्त हो रहा है हम अपने सबसे निकट के पडोसी पाकिस्तान के साथ अपने संबंधों में अपने सुखद परिवर्तन देखते हैं पाकिस्तान के लिए हमारे हिर्दय में सदैवसे पूर्ण सदभावना और सुख कामनाएं हैं स्टॉप अगर डिक्टेसन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें अच्छानों को सब्स्राइब जरूर कर लें